भारत के स्वतनत्रता की 75 वी वर्ष गाट के अउसर पर स्वतनत्रता का अम्रत महत्सों के तहत देश भर में केंजर और राज्य सरकार उद्वारा विविन नपहलों को लागू के अचारा है इसे के आदार पर सरकार ने लाबातियों के साथ संगुष्टी कारिक्रह आरजित क सरकार ने मुझे कई योजनाओं का लाब दिया है घर, रोजगार, स्वास्त और रहनसर हाथ से में घर का आदमी हमिशा के लिए हार गया ऐसी स्थिती लड़कियों के भविश्य को लेकर मुझे चिंता हती है नागपुरसले के लाबातियों ने मांग की कि सरकार मेरी दो ब संदिया मंगलवार को तीन सत्रों में हुए कारिक्रम में सरकार के प्रती लोगों की अप्रिक्षाओं, अप्रिक्षाओं की पूर्ती और खुशी और कई जगहर संतुष्टी का समवाध हुआ केंजराज और स्थानिक प्रशासन के बीच दोहरे सववाद मी प्रासंग एकता और संतुष्टी की इह तस्वीर देखने को मिली जलाप्रशासन का कारिक्रम सुबह नौ बजे शिरु हुआ दूसरे सत्र में सुबह पौने दस से पौने ग्यारा बजे के बीच मुख्यमत्री उद्व ठाकरे और उपमुख्यमत्री अजीत पवाणी महाराश्ट्र के प्रतिनी थी लाबातियों से बात चित की नाकपुर्जले से संगीता रविंद्र टिकम, सुमन गदिराम डोनारकर और मिराबाई फुकत गणवीर को बोलने के लिए चुना गया था इन में से संगीता टिकम ने बात चित की, इस मौके पर उपमुख्यमत्री अजीत पवार ने घर की स्तिती और रोजकार के अवसरों की चान काई दी उसके बाद संगीता टिकम ने याद दिलाया कि जब से उनके पती का दिहान्त हुआ है तब से दोनों बेटियों की जिम्मेदारी खेती हर मज़दूरी कर पूरी नहीं हो रही है उन्होंने सरकार से लड़कियों के घर, आश्रे और स्वास्त का ख्याल रखने और उनकी मदद करने की अपील की उन्होंने आशवासन दिया कि सरकार निश्यत रूप से मदद करेगी इसके बाद मुख्यमंत्री ने ओनलाइन उपलब दलाबातियों को संबो दित किया, जब लोग वोट देते हैं तो वो अपना भविश्य और अपने जीवन को अपना बनाते हैं उन्होंने कहा इसलिए केंजर या राज्य की योजनाओं को लागू करने की जिम्यदारी सरकार और प्रशासन की होती है सरकार और प्रशासन को इस बात का ध्यान रखना होगा कि योजनाओं की क्रियान वेयन में कोई सूखा न पड़े यदि केंजर और राज जद्वारा सभी योजनाओं को शर्थ प्रतिशत लागू किया जाए तो नागरिकों को बहतर सुविधा अए प्रधान की चासर तीसरे सत्स में दोपहर दस बचकर पचास मिनिट से दोपहर बारा बचकर दस मिनिट तक प्रधान मंसी नहेंज मोदी न इस तर डिजिटल जूप से किसानों के खाते में जबा कर दी इसके बाद उन्होंने पिछले आठ वर्षों में केंजर सरकार की विबिन नयोजनाओं और उनमें से आये बदलाओं की जानकारी दी आज के कारिक्रम में अवसर पर कलेक्टरेट के बचत भवन में जिल्यक की विबिन नयोजनाओं के लगबग 300 हितगराही मौजुद रहे यह बहुत सुनियों जित था लाबातियों के लिए खान पान और याचा की व्यवस्ता की गई थी कारिक्रम की उपस्तिति को याद रखने के लिए लाबातियों के लिए एक आकशक सेल्फी पॉइंट बनाया गया था यहाँ सेल्फी लेने वालों ने जम कर लुफ्त उटाया कारिक्रम में नाखपूर महानगक शेट्स के लाबा ग्रामिंग शेट्सों से भी बड़ी संख्या में लाबाति शामिल हुए